Hello students, welcome back to our new lecture. Students, today we are going to start our new chapter, chapter number 9, coordination chemistry. Students, इस लेक्चर में से आपको बोर्ड एग्जाम में टेन मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टेन मार्क्स का पूछा जाता है, उसमें से तीन मार्क्स के होते हैं एमसीक्यू, तीन मार्क्स के होते हैं हमारे पास एमसीक्यू एंड सेवन मार्क्स के आपके पास होते हैं थियरी पोर्शन। सेवन मार्क्स का होता है आपका थियरी थियरी पोर्शन होता है, जिसमें से तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा और एक चार मार्क का क्वेश्चन आने वाला है। ठीक है, तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा और चार मार्क्स का एक क्वेश्चन इस चैप्टर में से आपको आपकी बोर्ड एग्जाम में पूछा जाने वाला है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है आपका ये चैप्टर <clears throat> बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो अच्छे से पढ़ना है, लास्ट तक हम पढ़ेंगे ये चैप्टर और अच्छे से पूरा कंप्लीट करने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि इस चैप्टर में मैं जब भी मेटल की बात करने वाला हूँ, जब भी इस चैप्टर में मैं मेटल की बात करने वाला हूँ तो मैं डी ब्लॉक के एलिमेंट्स की बात करने वाला हूँ। डी ब्लॉक्स में, डी ब्लॉक जो है हमारा, उसमें जो मेटल है हमारे, उसके बारे में मैं पूरे लेक्चर में बात करने वाला हूँ। सबसे पहले हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की जो डेफिनेशन है उसके बारे में थोड़ा बहुत देख लेते हैं कि किसे कह सकते हैं हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। ठीक है स्टूडेंट्स, तो compounds which contain central metal atom, क्या होना चाहिए? ऐसे कंपाउंड के पास एक सेंट्रल मेटल एटम होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एक सेंट्रल मेटल एटम होना चाहिए। And this central metal atom is, this central metal atom is surrounded by cluster of ions, cluster of ions, cluster of ions and molecules, and molecules are called coordination compound, are called coordination compound. Students, ये हमें क्या बता रहा है कि हमारे पास अगर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में हमारे पास एक सेंट्रल मेटम, मेटल एटम होना चाहिए, सेंटर में एक मेटल एटम होना चाहिए और उसके सराउंडिंग में cluster of ions, cluster of ions मतलब कि आयंस का एक बहुत बड़ा क्या होना चाहिए हमारे पास, झुंड होना चाहिए, क्लस्टर ऑफ आयंस होने चाहिए, या तो हमारे पास क्या होने चाहिए, मॉलिक्यूल्स होने चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे ये हमारा है सेंट्रल ऑफ मेटल एटम, उसके सराउंडिंग में मान लो ये मैं क्या दिखा रहा हूँ, क्लस्टर ऑफ आयंस दिखा रहा हूँ, या इसको आप, इसको आप ये जो वाई है, यहाँ पे जो मैंने वाई लिखा हुआ है वो क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस है। क्या है, नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस होते हैं। और यहाँ पे जो एक्स है वो हमारा जो यहाँ पे मॉलिक्यूल लिखा है वो क्या है, हमारा एक neutral molecule, neutral molecule, neutral molecule. ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे क्या है, सिंपल बात है, सेंटर में मेटल एटम होना चाहिए। यहाँ पे एम क्या है, तो हमारा सेंट्रल मेटल एटम है, सेंट्रल मेटल एटम है, जो पर्टिकुलरली डी ब्लॉक के एलिमेंट है ना, उसके बारे में बात की गई है कि डी ब्लॉक में जो भी मेटल है वो यहाँ पे हम लेने वाला है, पूरे चैप्टर में उसके लिए डिस्कशन हम करने वाले हैं। ठीक है, तो सेंट्रल मेटल एटम के सराउंडिंग में, सराउंडिंग में नेगेटिवली चार्ज्ड आयन हो या न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो, तो इस तरीके के कंपाउंड को, ऐसे जो कंपाउंड मिलता है उससे हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। उससे हम क्या कहते हैं, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो सिंपल एक दिमाग में इमेज बना लो, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कैसे दिखने वाले हैं। तो सेंटर में एक मेटल एटम होगा, उसके सराउंडिंग में नेगेटिवली चार्ज आयन या तो न्यूट्रल मॉलिक्यूल होने वाले हैं। यहाँ पे थोड़ी, अ, नेक्स्ट लेक्चर तक मैं बता दूंगा कि ये जो नेगेटिवली चार्ज और न्यूट्रल मॉलिक्यूल होते हैं उसको हम लिगेंड कहने वाले हैं, वो जब आएगा तब बात करेंगे। यहाँ पे जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो हमारे कौन से होते हैं, डी ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं। कौन से होते हैं, तो डी ब्लॉक के एलिमेंट हमारे होते हैं। ठीक है, और थोड़ा बहुत इंट्रो-, इंट्रोडक्शन में आपको बता देता हूँ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में। तो हमारा जो कंपाउंड है, हमारा जो कंपाउंड है वाइडली प्रेजेंट, मतलब कि वो हमें सबसे ज़्यादा मिलता कहाँ पे है। This compounds are widely present in minerals, plants and animals. Minerals, plants and animals, मतलब कि जो हमारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स होते हैं वो हमें कहाँ से मिलते हैं। मिनरल्स का हमारा मतलब होता है कि अर्थ क्रस्ट में से बहुत ही ज़्यादा मिलते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हमें कहाँ से मिलते हैं, अर्थ क्रस्ट। ठीक है, अर्थ क्रस्ट में से हमें बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड मिलते हैं। उसके बाद प्लांट्स और एनिमल्स में से हमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बहुत ही ज़्यादा मिलने वाले हैं। कहाँ से, तो प्लांट्स एंड एनिमल्स में से। ओके स्टूडेंट्स, अब बात करने वाला है कि यूज़ कहाँ पे होते हैं। यहाँ पे जो हमारे पास कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं उसका यूज़ कहाँ पे होने वाला है, उसके बारे में थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे कि this compounds are used in estimation of hardness in water. ठीक है, हमारे वाटर में इम्प्योरिटी कितनी है, मतलब कि उनकी, उनकी वाटर की हार्डनेस कितनी है, अगर वो हमें फाइंड करना है, वाटर में हार्डनेस कितनी है वो अगर हमें फाइंड करना है तो उसके लिए हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का यूज़ करने वाले हैं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग में भी उसका यूज़ होता है और टेक्सटाइल डाइंग में और मेडिसिनल इन केमिस्ट्री में भी उसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। ये क्या था, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के यूज़ कहाँ पे होता है use, estimation of hardness in water, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब होता है कि एक, एक हमारे पास रॉड होता है और उसी, उसके जैसा ही दूसरा रॉड होता है, जो हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ा था ना, वो क्या होता है, ट्रांसफर होता है, मेटल ट्रांसफर होता था। वैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मतलब है कि यहाँ पे जो मेटल था, यहाँ पे जो रॉड था, उसके ऊपर जो भी, अ, सिल्वर कलर का रॉड था ऐसा मान लो, तो यहाँ से सिल्वर कलर को इस रॉड पे हमें क्या करना है, उसके उस रॉड पे क्या करना है, तो उसको कवर कर देना है। तो उसके लिए जो मेथड होती है वो कहती, उसे हम कहते हैं electroplating. Textile dyeing and medicinal chemistry में भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का बहुत ज़्यादा यूज होता है। और थर्ड है बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस उसकी क्या है, तो क्लोरोफिल, haemoglobin and vitamin B twelve वो क्या है हमारे, तो मैग्नीशियम, एफी एंड कोऑर्डिन, अ, कोबाल्ट के कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। क्या है, chlorophyll, haemoglobin and vitamin B twelve. Vitamin B twelve वो क्या है, तो हमारे मैग्नीशियम, एफी एंड कोबाल्ट के क्या है, तो ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। ये क्या है, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। मतलब कि क्लोरोफिल में सेंट्रल मेटल एटम जो होगा वो मैग्नीशियम होगा, हीमोग्लोबिन में सेंट्रल मेटल जो एटम होगा वो एफी होगा, और विटामिन बी ट्वेल्व में सेंट्रल मेटल एटम जो होने वाला है वो कौन सा होने वाला है, कोबाल्ट। वो कौन सा होगा, तो कोबाल्ट होने वाला है। ओके स्टूडेंट्स, ओके, तो ये था आपका सिंपल coordination chemistry का, मतलब कि कोऑर्डिनेशन, अ, चैप्टर का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन थोड़ा बहुत था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि हम कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं, how to predict that this compound is coordination compound. मतलब कि हमारे पास जो कंपाउंड है वो एक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, हम कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से पहले हम addition compound and molecular compound उसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ने वाले हैं। मॉलिक्यूलर कंपाउंड या एडिशनल कंपाउंड, ठीक है, मॉडिस, अ, <clears throat> molecular compound या एडिशनल कंपाउंड। मॉलिक्यूल यहाँ पे एंड नहीं आएगा, मॉलिक्यूल बोल सकते हो या एडिशन कंपाउंड आप इसे बोल सकते हो। देखते हैं क्या लिखा हुआ है। When two or more stable compound, when two or more stable compound are combine and form crystalline substance are called molecular या एडिशन कंपाउंड। यहाँ पे एडिशन इसलिए बोला गया है कि यहाँ पे जो भी होने वाला है कंपाउंड का एडिशन होने वाला है, इसलिए इसी वजह से हम उसे एडिशन कंपाउंड कहते हैं, या तो हम उसे मॉलिक्यूलर कंपाउंड भी कह सकते हैं। सिंपल सी बात है, हमें पता है कि एटम्स जो होते हैं, दो एटम्स मिलके एक मॉलिक्यूल बनाते हैं, दो एटम्स मिलके एक मॉलिक्यूल बनाते हैं। वैसे ही दो मॉलिक्यूल कंबाइन होके हमें एक कंपाउंड देने वाले हैं, दो मॉलिक्यूल कंबाइन होके हमें एक कंपाउंड देने वाले हैं, ठीक है। और इन, इस कंपाउंड को हम मॉलिक्यूलर कंपाउंड या एडिशन कंपाउंड कहने वाले हैं। इस कंपाउंड को हम मॉलिक्यूलर कंपाउंड या एडिशन कंपाउंड कहने वाले हैं।
एडिशन क्यों कहने वाले हैं? तो क्योंकि यहाँ पे जो ये दो मॉलिक्यूल है उनका सिंपल से एडिशन हो जाएगा, ठीक है। सिंपल से क्या हो जाने वाला है? तो एडिशन हो जाने वाला है। और क्योंकि यहाँ पे हमने मॉलिक्यूल्स यूज किए होते हैं, इसी वजह से इसको हम मॉलिक्यूल कंपाउंड भी कह सकते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत समझ आया होगा। और आगे का हम इस एग्जाम्पल के, जो मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं आपको, उस एग्जाम्पल के साथ हम समझने वाले हैं। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है फर्स्ट में कि K C L M G C L two, हमारा यहाँ पे मैंने लिखा है मॉलिक्यूल जो होते हैं वो मॉलिक्यूल के तौर पे हमें मोस्टली सॉल्ट लेने वाले हैं। दोनों ही केसेस में मोस्टली हम क्या लेने वाले हैं? तो सॉल्ट लेने वाले हैं। के सी एल को हमने M G C L two के साथ मिक्स किया तो हमें यहाँ पे देखने को मिला है crystalline form of K C L, M G C L two and six H two O. Six H two O. यहाँ पे क्या मिला, जब के सी एल और M G C L two को मैंने मिक्स कर दिया, दोनों ही दोनों ही क्या है, स्टेबल कंपाउंड है, स्टेबल मॉलिक्यूल है, दोनों को मैंने मिक्स कर दिया तो, तो मुझे यहाँ पे K C L and M G C L two dot six H two O का एक क्रिस्टलाइन सब्सटेंस मिला है। क्या मिला है? क्रिस्टलाइन सब्सटेंस मिलता है। और ये जो क्रिस्टलाइन सब्सटेंस मिला है उसका नेम होता है कार्नेलाइट। कार्नेलाइट, इसको हम क्या कहते हैं? कार्नेलाइट। इसको हम क्या कहते हैं? तो कार्नेलाइट हम उसे कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिक्स एच टू इस वजह से लिखा हुआ है क्योंकि यहाँ पे हम क्रिस्टल लाइन, क्रिस्टल फॉर्म की बात करने वाले हैं, मतलब कि उसका हमने क्या बनाया होगा, क्रिस्टलाइजेशन किया होगा। और क्रिस्टलाइजेशन करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? तो वाटर का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? तो हम वाटर का यूज करते हैं, ठीक है। Second, K two S O four plus A L two S O four thrice का हमने मिक्स किया तो हमें यहाँ पे मिलता है K two S O four dot A L two S O four thrice dot twenty four H two O, twenty four H two O. H two O का मतलब सिर्फ इतना ही है कि क्रिस्टलाइजेशन में हमने यूज़ किया था, इस वजह से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। क्या मिला? K two S O four plus A L two S O four thrice का हमने क्या किया, दोनों स्टेबल कंपाउंड को हमने मिक्स किया तो हमें एक नया कंपाउंड मिला जिसे हम मोलेक्यूलर कंपाउंड हम इसे यहाँ पे कहते हैं। जो ये है वो है हमारा पोटास एलम। ये क्या है हमारा potash, potash sorry potash alum. ये क्या है हमारा पोटास एलम है। ये क्या है तो हमारा पोटास एलम है, ठीक है। हमारी बुक में पोटास एलम के लिए ये फॉर्मूला दे दी गई है K L S O four twice twelve H two O. तो ज़्यादा बहुत कुछ डिफरेंस नहीं है। इस ये जो मैंने यहाँ पे लिखा था उसमें से दो को, दो कॉमन निकाल दिए, दो क्या कर दिए तो कॉमन निकाल दिए हैं, ठीक है। ये क्या था तो पोटास एलम। एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये, क्योंकि एमसीक्यू में पूछा जा सकता है पोटास एलम की फॉर्मूला बहुत बार पूछी गई है, तो ये आपको ध्यान पे ले लेना है।
Third F E S O four plus N H four twice S O four, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मिलेगा F E S O four N H four twice S O four, N H four twice S O four dot six H two dot six H two dot six H two O dot six H two. यहाँ पे जो ये कंपाउंड मिला उस, उसको हम मोहर सॉल्ट कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं तो मोहर सॉल्ट हम कहते हैं, मोहर सॉल्ट हम इसे कहते हैं, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं तो मोहर सॉल्ट। ओके स्टूडेंट्स, इसे हम क्या कहते हैं Mohr salt. F E S O four N H four twice S O four के साथ कंबाइन होकर हमें यहाँ पे जो ये मिला है ये क्या है, हमारा मोहर सॉल्ट है। ये हमारा क्या है तो मोहर सॉल्ट है। ओके स्टूडेंट्स, उसी तरीके से F E C N, F E C N two four K C N के साथ मैं रिएक्शन करूँगा तो F E K sorry K four F E C N six, K four F E C N six हमें यहाँ पे मिलने वाला है। क्या मिला है यहाँ पे हमें, K four F E C N six हमें यहाँ पे क्या होने वाला है तो मिलने वाला है। क्या बताया कि F E C N two and four K C N के साथ मैं रिएक्शन करूँगा तो मुझे क्या मिलने वाला है तो K four F E C N six. यहाँ पे जो ये F E C N six जो है वो हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी है। ये क्या है हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है। ये क्या थी हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कुछ इस तरीके से कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से पहले आपको मॉलिक्यूलर और एडिशन कंपाउंड के बारे में थोड़ा बहुत पता होना जरूरी था, इसलिए मैंने ये बताया। क्या बताया कि मॉलिक्यूलर कंपाउंड किसे कहते हैं, जब दो या दो से ज़्यादा कंपाउंड को हम मिक्स करते हैं और एक क्रिस्टलाइन सब्सटेंस बनाते हैं उसको हम मॉलिक्यूलर कंपाउंड कहते हैं। तो यहाँ पे हमने कार्नेलाइट, पोटासियम, मोहर सॉल्ट और ये हमारा जो होता है वो हमारा होता है potassium ferrocyanide, potassium, potassium ferrocyanide, potassium ferrocyanide ये हमारा होता है, ठीक है। तो एग्जाम, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इंपॉर्टेंट हो जाता है, मतलब कि एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू, व्यू से ये जो है वो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। कार्नेलाइट, पोटासियम, मोहर सॉल्ट और पोटेश, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, ये आपका एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अभी क्या किया गया कि जो ये हमारे मॉलिक्यूल्स आए, ठीक है, उनमें से देखा क्या गया कि जो यहाँ पे ये तीन मॉलिक्यूल्स है, एक, दो और तीन, इन तीन मॉलिक्यूल्स को जब मैंने वाटर में डाल दिया, कहाँ पे डाल दिया, पानी में मैंने जब डाल दिया, वाटर में डालने से क्या हो गया कि यहाँ पे जो ये, सब्सटेंस मिले थे वो क्या हो गए, हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट होके आयंस में कन्वर्ट हो गए। ये जो तीन मोलेक्यूल, तीन सब्सटेंस मुझे मिले थे क्रिस्टलाइन सब्सटेंस, उसको मैंने क्या, मैंने सभी को पानी में डाला। फोर के फोर सब्सटेंस को मैंने क्या कर दिया, पानी में पहले मैंने डाल दिया। और मैंने क्या ऑब्जर्व किया कि पानी में डालते ही यहाँ पे कार्नेलाइट, पोटास एलम और मोहर सॉल्ट जो थे वो क्या हो जाते हैं, हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट हो जाते हैं। इसी वजह से ये इन तीनों को, ये जो हमने यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये तीन जो है वो क्या हो जाते हैं, हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट हो जाते हैं। इसी वजह से इन तीनों को हम कहते हैं डबल सॉल्ट। इसे हम क्या कहते हैं, तो डबल सॉल्ट। इसे हम क्या कहते हैं, डबल सॉल्ट। ठीक है, क्या बताया वापस से बता देता हूँ। वन टू एंड थ्री, यहाँ पे carnallite, potass alum and Mohr salt, ये तीनों के तीनों, ठीक है, वाटर में डालते ही अपनी सॉलिड स्टेट में, मतलब जो सब्सटेंस क्रिस्टलाइन फॉर्म में था तब वो स्टेबल था, पर जैसे ही उसको मैंने वाटर में डाल दिया, वाटर में डालते ही क्या हो गया कि ये जो, अ, सब्सटेंस से वो K plus C L minus, M G plus two C L minus, H plus O H minus, मतलब कि पूरे मॉलिक्यूल का क्या हो गया, हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएशन हो जाता है। और ऐसे इस हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएशन हो जाता है उस कंपाउंड को हम कहते हैं डबल सॉल्ट। ठीक है, ऐसे कंपाउंड जो स्टेबल होते हैं अपनी सॉलिड स्टेट में एंड डिसोसिएट हो जाते हैं into ion, hundred percentage dissociate हो जाते हैं आयंस में। कब? जब हम, जब हम उसको कहाँ पे डालते हैं, पानी में डालते हैं, तब तो उसको, उस कंपाउंड को हम क्या कहने वाले हैं, डबल सॉल्ट। उस कंपाउंड को हम क्या कहने वाले हैं, तो डबल सॉल्ट। तो अगर डबल सॉल्ट की मैं यहाँ पे, डबल सॉल्ट की मैं अगर यहाँ पे डेफिनेशन लिखना चाहूँगा तो मैं लिख सकता हूँ कि compound, compound which are, compound which are stable in solid state, in solid state and hundred percentage dissociate into ions, into ions when poured in, when poured in water. ठीक है, मतलब कि इन तीनों carnallite, potass alum and Mohr salt को मोहर सॉल्ट के जो क्रिस्टलाइन सब्सटेंस मतलब कि जो सॉलिड स्टेट में होते हैं तब वो क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। लेकिन जब उसको मैंने क्या पे डाल दिया, वाटर में डाल दिया, तो वाटर में डालने से क्या हो गया, वाटर में डालते ही वो हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट हो गए और आयंस में कन्वर्ट हो गए। मतलब कि यहाँ पे अगर मैं कार्नेलाइट को वाटर में डालूँगा तो मुझे वाटर में K plus C L minus M G plus two H plus O H minus, ये सभी के सभी आयंस मुझे देखने को मिलने वाले हैं। ये सभी के सभी आयंस मुझे देखने को मिलने वाले हैं। उसी तरीके से पोटास एलम को मैंने वाटर में डाल दिया तो मुझे K plus aluminium plus aluminium plus three S O four minus two H plus O H minus, ये सभी के सभी आयंस मुझे मेरे, अ, वाटर के वाटर में मिलने वाले हैं। उसी तरीके से मोहर सॉल्ट को तो F E plus two S O four minus two N H four plus S O four minus two H plus O H minus, ये सभी मुझे कहाँ पे मिलने वाले हैं, जब मोहर सॉल्ट को मैं वाटर में डालने वाला हूँ तब। तो ऐसे कंपाउंड को जिस, जिसे पानी में डालते ही, जिसे वाटर में डालते ही वो हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट होकर आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं, उसे हम कहते हैं डबल सॉल्ट। उसे हम क्या कहते हैं, तो डबल सॉल्ट हम उसे कहते हैं। तो यहाँ पे कार्नेलाइट, पोटास एलम और मोहर सॉल्ट, ये जो तीन जो थे वो हमारे क्या है, क्या है, तो वो हमारे डबल सॉल्ट है। ठीक है, वो हमारे क्या है, डबल सॉल्ट है। जबकि देखा क्या गया कि जो हमारा थर्ड था पोटास, अ, पोटेशियम फेरोसाइनाइड, जो हमारा यहाँ पे थर्ड था potassium ferrocyanide K four F E C N six, उसको जब हमने वाटर में डाला, उसको जब हमने वाटर में डाला तो देखने को क्या मिला कि वो हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट नहीं होता, वो हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट नहीं होता। तो ऐसे कंपाउंड की जो वाटर में डालते ही हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट नहीं होते, ऐसे कंपाउंड्स को हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहते हैं। ऐसे कंपाउंड्स को हम क्या कहते हैं, तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहते हैं। वापिस से, when compound are poured in water, जब कंपाउंड को मैं वाटर में डालता हूं और अगर वो हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट नहीं होते तो उसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। उसको हम क्या कहते हैं, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो अगर मुझे को-, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की डेफिनेशन लिखनी है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ठीक है, तो मैं क्या लिख सकता हूं कि compound, compound which do not dissociate, do not hundred percentage dissociate, hundred percentage dissociate into ions, into ions when poured in water, when poured in water, then, then this compound, यहाँ पे आप लिख लेना this compounds are coordination compounds. क्या लिखा? कंपाउंड्स को अगर मैं वाटर में डालूं तो और उसका हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएशन नहीं होता तो ऐसे कंपाउंड को मैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहने वाला हूँ, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड मैं कहने वाला हूँ। तो के, के four F E C N six को अगर मैं वाटर में डालता हूँ तो मुझे आयंस तो मिलेंगे, आयंस तो मिलने वाले हैं, पर लेकिन ऐसा नहीं होगा कि हमें के प्लस मिलेगा, एफ ई प्लस टू भी मिलेगा और C N, C N minus, C N minus भी हमें मिलेगा। यहाँ पे होगा क्या, क्योंकि ये कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है इस वजह से यहाँ पे हमें सिर्फ दो आयंस मिलने वाले हैं। कितने आयंस मिलने वाले हैं? तो सिर्फ और सिर्फ दो आयंस। कौन कौन से? एक तो के प्लस मिलेगा और F E C N six, ये जो पूरा ब्रैकेट है उसके माइनस में हमें कुछ एक नेगेटिवली चार्ज आयन मुझे मिलने वाला है, क्योंकि ये जो हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है, ये जो हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी होती है वो हंड्रेड परसेंटेज क्या नहीं होती, डिसोसिएट नहीं होती। वो हमारी हंड्रेड परसेंटेज क्या नहीं होती, तो डिसोसिएट नहीं होती, ठीक है। वो हमारी हंड्रेड परसेंटेज डिसोसिएट नहीं होती, कौन सी कोऑर्डिनेशन एंटिटी, इतना याद कर लो, ठीक है। तो आज का लेक्चर बस यही छोटा सा लेक्चर है, सिर्फ इंट्रोडक्शन था किसके बारे में, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में, कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड किसे कह सकते हैं। तो सेंट्रल में एक मेटल एटम होता है और वो मेटल एटम कौन से ब्लॉक में से आने वाला है, तो डी ब्लॉक में से। उसके सराउंडिंग में negatively charge ion and neutral molecule होते हैं, जिसको दो या तीन लेक्चर के बाद मैं लिगेंड बोलने वाला हूँ, ठीक है। तो ऐसे कंपाउंड को हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहने वाले हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हमें कहाँ पे मिलते हैं, तो मिनरल, प्लांट्स और एनिमल्स में से मिलते हैं। उसका यूज कहाँ होता है, तो estimation of hardness in water, electroplating, textile dyeing, medicinal chemistry में उसका यूज होता है। उसकी बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट कंपाउंड है क्योंकि क्लोरोफिल, हीमोग्लोबिन और विटामिन बी ट्वेल्व जो हमारे बॉडी में मिलते हैं, ठीक है, वो एक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। यहाँ पे क्लोरो एग्जाम में एमसीक्यू के लिए आ सकता है कि क्लोरोफिल में सेंट्रल मेटल एटम कौन सा है, तो मैग्नीशियम। हीमोग्लोबिन में सेंट्रल मेटल एटम कौन सा होता है, तो Fe and vitamin B twelve में सेंट्रल मेटल एटम कौन सा होता है, तो कोबाल्ट। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद मैंने बताया कि हम कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि हमारे पास जो एटम कंपाउंड है वो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है। तो सिंपल मैंने क्लासीफाई करके बता दिया कि डबल सॉल्ट हम किसे कह सकते हैं और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हम किसे कह सकते हैं। मैंने क्या बताया कि दो ए दो या दो से ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड को मैं कंबाइन करता हूँ और एक क्रिस्टलाइन सब्सटेंस का मैं क्या करता हूँ, फॉर्मेशन करता हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो मुझे कंपाउंड मिलता है उसको मैं मोलिकुलर कंपाउंड बोल सकता हूँ या एडिशन कंपाउंड बोल सकता हूँ। मोस्टली जो है यहाँ पे हम दो वो स्टेबल कंपाउंड को कंबाइन करते हैं, वो क्या होते हैं, सॉल्ट होते हैं। यहाँ पे K C L, M G C L two, K two S O four, ये सब क्या है तो सॉल्ट होते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने डिस्कस किया कि के सी एल और M G C L two को मैं अगर मिक्स करता हूँ तो मुझे कार्नेलाइट मिलने वाला है, जिसकी फॉर्मूला होती है K C L plus M G C L two dot six H two O, K two S O four plus A L two S O four twice को मैं अगर मिक्स करता हूँ तो मुझे K two S O four dot A L two S O four thrice dot twenty four H two O मुझे यहाँ पे मिलने वाला है, जिसको हम पोटास एलम कहते हैं। लेकिन हमारी बुक में कुछ इस तरीके से यहाँ पे K L S O four twice twelve H two O दिया हुआ है। उसके बाद F E S O four N H four twice S O four, इन दोनों को हम मिक्स करते हैं तो F E S O four dot N H four twice S O four six H two हमें देखने को मिलता है, जिसको हम कहते हैं मोहर सॉल्ट, जिसको हम क्या कहते हैं तो मोहर सॉल्ट। ओके स्टूडेंट्स, उसके बाद ये इन तीनों को मैंने क्या किया, पानी में डाला। ये अपने क्रिस्टलाइन फॉर्म में जब थे, मतलब क्रिस्टलाइन जब थे तब तो वो स्टेबल थे, लेकिन जब मैं पानी में डाला तो वो क्या हो गए, सभी के सभी हंड्रेड परसेंटेज क्या हो गया, उसका आयोनाइजेशन हो गया, सभी के सभी आयंस में कन्वर्ट हो गए, सभी के सभी आयन आयंस में कन्वर्ट हो जाते हैं। ऐसे कंपाउंड को हम डबल सॉल्ट कहते हैं। और ऐसे कंपाउंड की जो जिसे हम पोटास पोटेशियम फेरोसाइनाइड कहने वाला हूँ मैं इसे, F E C N two और फोर के सी एन दोनों सॉल्ट को मिक्स करके मैंने यहाँ पे K four F E C N six बनाया हुआ है। और अगर इसको मैं डालता हूँ पानी में, वाटर में डालता हूँ तो वाटर में डालते ही इनका हंड्रेड परसेंटेज आयोनाइज नहीं होने वाला। हंड्रेड परसेंटेज क्या नहीं होगा इनका, हंड्रेड परसेंटेज आयोनाइज नहीं होने, मतलब कि डिसोसिएट हंड्रेड परसेंटेज ये नहीं होने वाले, ठीक है। तो ऐसे कंपाउंड को हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ब्रैकेट में जो मैंने वैल्यू लिखी है उसको मैं कोऑर्डिनेशन एंटिटी कहता हूँ। और कोऑर्डिनेशन एंटिटी में जो भी एटम्स होते हैं उनका आयोनाइजेशन, मतलब कि उनका डिसोसिएशन नहीं होता, उसका क्या नहीं होता तो डिसोसिएशन नहीं होता। ओके स्टूडेंट, तो आज के लिए बस इतना ही। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड कंपाउंड का थोड़ा एक इंट्रोडक्शन जैसा था। Okay students, thank you for watching.